और ये हो चुका है पूरा फिनिश। इसके ऊपर मैंने melamine polish की है ब्रश से। अगर आपको melamine polish ब्रश से करनी है तो ये वीडियो आप देख सकते हैं, इसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी step by step. Hello friends, मेरा नाम है अनिल और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि melamine polish ब्रश से कैसे करते हैं। इसमें आपको बिल्कुल स्प्रे गन वाली फिनिशिंग मिलेगी, जैसे स्प्रे से पॉलिश होती है उसी तरह की फिनिशिंग मिलेगी। इस तरह से आप पॉलिश लकड़ी, प्लाईवुड, प्लाईवुड, वीनियर, एमडीएफ की बनी हुई किसी भी चीज़ के ऊपर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले लेना है मैं अस्सी नंबर का पट्टे वाला रेगमाल, अगर आपको लकड़ी के ऊपर करना है, और इसकी अच्छी तरह से दबा के कटाई कर लेंगे। और अगर आपको वीनियर पे करना है तो दो सौ बीस नंबर का रेगमाल पहले लगाएंगे। मैं आपको लकड़ी के ऊपर करके दिखा रहा हूँ, इसलिए इसके ऊपर अस्सी नंबर का रेगमाल प्रयोग करेंगे पहले। उसके बाद में मारना है इसके ऊपर सीलर, या मेलामाइन सीलर है। इसमें हमने स्प्रिट पॉलिश का प्रयोग नहीं किया है, बस मेलामाइन सीलर का ही प्रयोग किया है। तो मेलामाइन सीलर पहले मार देंगे इसके ऊपर एक कोड। मेलामाइन सीलर बनाने के लिए एक लीटर सीलर में सौ ग्राम हार्डनर और तीन या चार सौ ग्राम तक मेलामाइन थिनर मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें ब्रश से करना है तो ब्रश से करने के लिए माल पतला ही होना चाहिए थोड़ा सा। अब इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर। अब ये सूख चुका है पूरा। अब, अब इसके रिपेयर करनी है। रिपेयर करने के लिए आप वुड फिलर का प्रयोग कर सकते हैं और जहाँ भी होल होंगे वहाँ पे इसकी रिपेयर कर देंगे। मैं इसमें रिपेयर करके नहीं दिखाऊंगा आपको। अगर आपको रिपेयर करनी है तो रिपेयर करने के बाद में इस तरह से रेगमाल लगाएंगे। दो सौ बीस नंबर का रेगमाल। मैं इसमें आपको ब्राउन कलर करके दिखाऊंगा। अगर आपको कलर नहीं करना है तो इसके ऊपर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस सीलर ही मारेंगे। और अगर आपको कलर करना है तो उसके लिए लेना है वॉलनट। अगर आपको ब्राउन करना है तो वॉलनट को सीलर में मिक्स करना है और इस तरह से मार देना है इसके ऊपर, जितना भी डार्क करना हो आपको। इसके तीन चार हाथ मारने पड़ेंगे हमें इस तरह से, हल्के हल्के हाथ से बिल्कुल। फिर इसको सूखने के लिए छोड़ना है थोड़ा सा, दस पंद्रह मिनट। उसके बाद फिर इसके ऊपर डबल कोट मारना है। आपको जितना भी डार्क कलर करना हो उतने कोट मार सकते हैं इसके ऊपर, कोई चक्कर नहीं है उसका। एक गद्दी मारने के बाद में दस पंद्रह मिनट का गैप देना ज़रूरी है, क्योंकि ये सीलर में बना हुआ है। तो इस तरह से मार लेंगे कलर और फिर मारना है इसके ऊपर सीलर। ये मेलामाइन सीलर है। इसके आपको चार या पाँच कोट मारने पड़ेंगे इसी तरह से। एक कोट मारने के बाद में तीन चार घंटे इसको छोड़ना पड़ता है सूखने के लिए। उसके बाद में दूसरा कोट मारते हैं हम। दो कोट मारने के बाद में इसके ऊपर रेगमाल लगा लेंगे दो सौ बीस नंबर का, ताकि इसके दाने दूने कट जाए। उसके बाद में अगर आपको इसके ऊपर और कलर करना है तो और भी कलर कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर एक गद्दी और मार देता हूँ कलर की।
और ये हो चुका है हमारा कलर। अब फिर से इसके ऊपर मारेंगे सीलर इस तरह से, क्योंकि ये हम ब्रश से कर रहे हैं तो इसके ऊपर तीन चार हाथ मारने ज़रूरी हैं सीलर के, तभी नस की भराई होगी पूरी। और अभी ये सूख चुका है पूरा, देख सकते हैं आप इसकी फुल नस भर गई है। अब इसके ऊपर रेगमाल लगाना है हमें, 220 नंबर का रेगमाल पानी के साथ में लगाना है ताकि इसके ऊपर जो ब्रश वगैरह के निशान हो वो कट जाए। अच्छी तरह से दबा के लगा लेना है इसको, पूरा स्मूथ हो जाना चाहिए ये। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह की पेंट और पॉलिश की वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ। तो इसी तरह से रेगमाल लगा लेंगे, फिर इसको कपड़े से साफ कर देना है। और इसके बाद में मारना है हमें इसके ऊपर टॉप कोट। टॉप कोट में मैं एक में मेलामाइन मैट और मेलामाइन ग्लोसी मार के दिखाऊंगा। तो ये ग्लोसी ली है मैंने और ये है मैट, मेलामाइन मैट। ये दोनों एक एक के ऊपर करके दिखाऊंगा कि किस तरह की फिनिशिंग होती है दोनों की। इसको आपको जितना यूज करना हो उतना ही बनाएं, क्योंकि ये थोड़ी देर में ख़राब हो जाता है, एक दो घंटे के बाद में, हार्डनर पड़ने के बाद। ये ग्लोसी है, मेलामाइन ग्लोसी। इसको बनाने के लिए इसको बनाने के लिए एक लीटर में 100 ग्राम हार्डनर और तीन या 400 ग्राम तक मेलामाइन थिनर मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें ब्रश से करना है। बाकी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जितना ही पतला करना हो आपको, पतला या मोटा, उस तरह से कर लेंगे इसके ऊपर। ये मेलामाइन थिनर मिक्स कर रहा हूँ मैं। इसको मिक्स करना है अच्छी तरह से और फिर इसके ऊपर मारना है। अब अगर इसके ऊपर आपको ब्रश से करना है तो ब्रश से भी कर सकते हैं, और अगर हाथ से करना है तो हाथ से भी कर सकते हैं, कोई चक्कर नहीं है उसका। मैं इसमें कपड़े की गद्दी बना के मार रहा हूँ। ये मैट है, इसका आप एक बार में एक ही कोट मार सकते हैं। एक कोट मारने के बाद में इसको सूखने के लिए छोड़ना पड़ेगा, उसके बाद में ही दूसरा कोट मारेंगे हम। और ये ग्लोसी है। अब इसको सूखने के लिए छोड़ देते हैं थोड़ी देर। और दोस्तों मैंने एक E Book भी बनाई है, पेंट और पॉलिश कैसे सीखें। ये मैंने 20 पेज की बनाई हुई है। इसमें आपको पेंट और पॉलिश की हर प्रकार की जानकारी मिल जाएगी विद मटेरियल के साथ में। इसको खरीदने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर एक लिंक होगा E Book का, तो लिंक पर क्लिक करके इस बुक पर पहुँच जाएंगे और व्यू now पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर name, email address, phone number भर के, अमाउंट भर के यहाँ पर नेक्स्ट क्लिक कर देना है। तो अभी ये हमारा पूरा सूख चुका है। ये ग्लोसी है जो मैंने ग्लोसी मारी थी, और ये मैट है, ये देख सकते हैं आप, इसमें बिल्कुल शाइनिंग नहीं है और ग्लोसी में शाइनिंग है।
और आप इस करना है इसके ऊपर कंपाउंड, क्योंकि ब्रश के निशान जो है ना वो कंपाउंड से जाएंगे, तो इसके ऊपर कंपाउंड करना ज़रूरी है। इसके ऊपर पहले 600 नंबर का रेगमाल लगाएंगे, फिर 1000 नंबर का और फिर 2000 नंबर का पानी के साथ में रेगमाल लगाएंगे इसके ऊपर। ये पॉलिश करने के लगभग 48 घंटे के बाद में कंपाउंड रगड़ा जाएगा। पहले इसके ऊपर 600 नंबर का इस तरह से रेगमाल लगाना है, पूरी दबा के कटाई कर लेनी है इससे। और आप मुझे Instagram और Facebook page पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Facebook page पर भी आपको पेंट और पॉलिश की हर प्रकार की वीडियो मिल जाएंगी। तो इस तरह से रेगमाल लगाने के बाद में इसको कपड़े से साफ़ कर लेंगे। इस तरह साफ़ कर लेना है पूरा। अब इसके ऊपर लगाना है हमें 1000 नंबर का रेगमाल। ये 1000 नंबर का रेगमाल है, इसको भी पूरा रगड़ देना है। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़्यादा हो गई थी, इसलिए मैंने इसको फास्ट किया हुआ है थोड़ा सा। फिर इसको कपड़े से साफ़ कर लेंगे। इस तरह से पूरा साफ़ कर लेना है कपड़े से। ये देख सकते हैं आप, इसमें कहीं शाइनिंग ना रहे। अगर कटाई सही नहीं होगी तो इसमें शाइनिंग करेगा हल्का हल्का। तो जब शाइनिंग, जब कटाई पूरी हो जाएगी तो इसमें शाइनिंग नहीं रहेगी बिल्कुल भी। और अब इसके ऊपर मारना है हमें 2000 नंबर का रेगमाल फिनिशिंग के लिए इसकी। तो अब 2000 नंबर का रेगमाल लगा लेंगे इसी तरह से पानी से। और अगर आपको देखना है कि melamine polish स्प्रे गन से कैसे होती है तो ऊपर मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहां पर जाके आप देख सकते हैं कि melamine polish गन से कैसे करते हैं। ये पॉलिश तो इसे गन से करने के लिए ही बनी है, बाकी सारी जगह गन अवेलेबल नहीं होती है। तो आप इस तरह से इसकी ब्रश से भी फिनिशिंग कर सकते हैं, बिल्कुल गन के जैसी फिनिशिंग आएगी। और फिर इसको साफ़ कर लेना कपड़े से अच्छी तरह से, बिल्कुल इसका पानी सुखा देना है हमें, पानी ना रहे कहीं पर, क्योंकि अब हमें इसके ऊपर कंपाउंड करना है। कंपाउंड आप थ्री एम का भी प्रयोग कर सकते हैं, या मैं इसमें रबिंग कंपाउंड का प्रयोग करूंगा, इसको भी प्रयोग कर सकते हैं आप। ये वेक्सपोल कंपनी का रबिंग कंपाउंड है। ये इस तरह का पेस्ट होता है, इसमें इसमें दाने होते हैं हल्के हल्के, तो जो स्क्रैच वगैरह होते हैं रेगमाल के वो इससे मिट जाते हैं। और इस तरह से लगा देना है और उसके बाद में इसके ऊपर कपड़ा रगड़ना है हमें, पूरा दबा के कपड़ा रगड़ना है। जितना आप कपड़ा रगड़ेंगे उतनी ज़्यादा इसमें शाइनिंग आएगी। या फिर आप बफिंग मशीन से भी इसकी बफ कर सकते हैं, ग्राइंडर से। ये देख सकते हैं आप। अब इसके ऊपर आपको जितना कपड़ा रगड़ना है उतना कपड़ा रगड़ सकते हैं। जितना ही कपड़ा आप रगड़ेंगे उतनी ही ज़्यादा शाइनिंग आएगी इसमें, बिल्कुल स्मूथ फिनिश होगी इसकी।
ये देख सकते हैं पूरा शाइनिंग हो गया है। और हमने इसके ऊपर किया था, एक पे मैट किया था और एक पे ग्लोसी किया था, लेकिन कंपाउंड रगड़ने के बाद में दोनों सेम ही हो जाएंगी। और इससे भी ज़्यादा आपको शाइनिंग चाहिए तो आप ये पॉलिश यूज कर सकते हैं, लिक्विड पॉलिश है ये सिलिकॉन। इस तरह से आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं तो आपकी शाइनिंग और भी बढ़ जाएगी। अब इसको आपको मेन कपड़ा ही रगड़ना है, जितना आप कपड़ा रगड़ेंगे उतनी ही ज़्यादा शाइनिंग आएगी और बिल्कुल स्मूथ फिनिश होगी इसकी। ये देख सकते हैं आप, दोनों सेम ही हो गए हैं। ये मैट किया था हमने एक पे और एक पे ग्लोसी किया था। अगर आपको कंपाउंड करना है तो कुछ भी कर सकते हैं, मैट या ग्लोसी, उसमें आपको शाइनिंग ही मिलेगी। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल स्मूथ फिनिश हो गई है ये। और अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। इसी तरह की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लें, ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।